गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और मजेदार इंटरेस्टिंग लेक्चर में। सो, आज इस लेक्चर के साथ आगाज होगा एक नए चैप्टर का, angle and its measurement. Okay, ये चैप्टर नंबर वन है मैथ्स वन का। इसके पहले हम जो कर रहे थे वो था कॉम्प्लेक्स नंबर। हाँ भाई हाँ, उसके कुछ एक्सरसाइज अभी भी बाकी है, लेकिन एक जस्ट चेंज के लिए मैंने बीच में ये भी चैप्टर चालू कर दिया है पैरेलल में, कि आपको थोड़ा सा वेराइटी मिले और थोड़ा सा अलग अलग कंसेप्ट भी सीखने मिले, क्योंकि पिछले पूरे एक हफ्ते से हम एक ही चैप्टर सीख रहे थे, उसको फिर से हम कंटिन्यू रखेंगे। बट एक छोटा सा चैप्टर है ये मैथ्स वन का पहला एंगल एंड इट्स मेजरमेंट, इसको कंटिन्यू किया जाए और जल्दी से ये खत्म हो जाएगा। फिर हम कॉम्प्लेक्स नंबर को भी खत्म करके चुन चुन के हर चैप्टर को खत्म करेंगे बच्चों। यस, आ जाओ बच्चों, आ जाओ। यस, मैंने, साक्षी बोलती है यस मैंने ये चैप्टर पढ़ा है बट आपके साथ पढ़ूंगी तो और समझ आएगा। Yes, very nice, good morning, good morning, good morning. हाँ, ये चैप्टर कॉमर्स को नहीं है, कॉमर्स को ये चैप्टर नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे पढ़ाना तो पड़ेगा ही सब, ठीक है। तो कॉमर्स के जो चैप्टर है मैंने पढ़ा के रखे हैं, बहुत सारे रिकॉर्डेड है, प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको मिलेगा, इलेवेंथ सी लिखा होगा, eleventh commerce lecture, home page पर जाओ चैनल पे। ये चैप्टर कॉमर्स को नहीं है, ठीक है, साइंस को है। Complex number commerce arts science सबको है। इसके बाद में जो चैप्टर लूंगा वो भी साइंस कॉमर्स आर्ट्स सबको रहेगा, मैं बताते रहूंगा, टेंशन मत लेना, फिर भी आप सीख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। Okay, so it is very easy chapter, Pragya बोलती है। यस, चलो शुरू किया जाए। सबसे पहले देखेंगे यहाँ पर चैप्टर का नाम तो आपने देख ही लिया है। यस, देख लो बच्चों यहाँ पर कि angle and its measurement, the name of the chapter is angle and its measurement. Angle को कैसे मापा जाता है, इसका एक्सरसाइज 1.1 बेसिक के साथ हम लोग देखेंगे, ठीक है। एकदम मजा आएगा एकदम, आप देखो कॉमर्स के बच्चे प्लीज देख लो, दो तीन लेक्चर ही होने वाला है ये भी, तो आपको भी कुछ प्रॉब्लम है ना, सीखा हुआ नॉलेज यूज ही होगा, है ना। ये बाकी के चैप्टर्स में काम आएगा कंसेप्ट अगर आप सीख लेते तो। बाकी साइंस वालों आपको तो सीखना ही है, ठीक है। ये साइंस एंड आर्ट्स का चैप्टर है, ओके। अरे रोज लेक्चर हो रहे हैं ना, लग, इसलिए गले की आवाज ऐसे बैठ गई है, ठीक है, कोई बात नहीं, चलो शुरू किया जाए। ओ एंगल इन इट्स मेजरमेंट आपकी बुक का चैप्टर नंबर वन, ओके। इसमें पढ़ना है directed angle, angles of different measurement, units of units of measure of an angle, length of an arc of a circle, area of a sector of a circle. तो इतने सारे टॉपिक्स पढ़ने हैं, ये इतने सारे नहीं है, सिर्फ दो एक्सरसाइज में चैप्टर खत्म, और हर एक्सरसाइज है अपने आप में छोटा, कॉम्प्लेक्स नंबर जैसा नहीं है कि कितना बड़ा एक्सरसाइज है। तो ये जल्दी से मुझे लगता है कि तीन लेक्चर में खत्म हो जाएगा, ओके। उसके बाद कॉम्प्लेक्स नंबर हम ये करेंगे। <clears throat> हाँ, प्रणव बोलता है ये लेसन मैंने पहले से कर लिया है, तो बहुत अच्छा, मेरे साथ देखो अच्छे से रिवीजन भी हो जाएगा। चलो सबसे पहले हम देखेंगे what is directed angle. Directed angle क्या होता है, देखो बहुत मजा आने वाला है, आप अच्छे से ध्यान दो, मैं सच में बोल रहा हूँ बहुत मजा आएगा। ओके, डायरेक्टेड एंगल बताने जा रहा हूँ, एकदम ध्यान से देखना। What is directed angle? देखो कोई भी एक एंगल है, कोण है, तुम बचपन से पढ़ते चले आए एंगल के बारे में, acute angle, obtuse angle, right angle, सम कोण, न्यून कोण, काट कोण, <laughs> काट कोण, अधिक कोण, है ना, लघु कोण, क्या क्या बोलते हैं सब। <clears throat> तो ये जो एंगल्स होते हैं उसको आपने मेजरमेंट किया था, जीरो है ना, डिग्री कैसे मापते हैं, zero degree, thirty degree, sixty degree, ninety degree, forty five degree, है ना, इस तरह से डिग्रीज होती है, वन एटी डिग्री। तो हम लोग एंगल को हमेशा इसमें होते हैं, बट एंगल होता क्या है, एंगल के अंदर बताने के लिए मैं आपको ये एग्जाम्पल लूंगा इस तरह से। ये दो चीजें हैं, देखो ये कोई भी दो रे है, रे मतलब किरण, थोड़ा सा बेसिक बताता हूं आपको। देखो बेटा ये जो होती है ना, ये लाइन होती है, this is called a line, Rekha, and this is called a ray, this this is called a ray, और this is segment, ये सेगमेंट होता है। मतलब जिसके दोनों साइड एरो हो वो लाइन होता है, सिर्फ एक साइड में एरो है तो रे होता है, एर एरो है ही नहीं तो सेगमेंट या तो सेग बोलते हैं। तो ये ज्योमेट्री का बेसिक कंसेप्ट होता है। अभी हमारे पास कोई भी दो रे है, एकदम ध्यान से पढ़ियो बेटा, ओके। <clears throat> आपने मेरे रिकॉर्डेड लेक्चर देख के कर लिए कुछ चैप्टर्स, बहुत अच्छी बात है, बट मेरे साथ लाइव भी देखो, दिन भर पढ़ा रहा हूँ। कल मेरे मैराथन लेक्चर स्टार्ट हो रहे हैं M S T C T के लिए, लंबे लंबे लेक्चर्स, आप लोग भी आ सकते हैं। देखो ये दो समझो कोई भी रे है, यहाँ पर इस तरह से ले लेते, और इसमें देखो ये जो पिंक वाला है समझो वो फिक्स रहने वाला है, और ये जो ऊपर वाला दिख रहा है आपको ग्रे वाला, ये रोटेट हो रहा है। ओके, जो पिंक है वो फिक्स है और ये जो ग्रे वाला ये रोटेट हो रहा है। तो जो ये फिक्स रे है इसको बोलते हैं इनिशियल आर्म। क्या बोलते हैं? Initial arm. इसको बोलते हैं टर्मिनल आर्म। ध्यान से सुनो, इनिशियल मतलब शुरुआती, आर्म मतलब भुजा, बाजू। ये इनिशियल आर्म है और ये टर्मिनल आर्म है, ठीक है। इनिशियल आर्म हमेशा रुका रहेगा, ये टर्मिनल आर्म है ना, इसके ऊपर घूमेगा, ये जैसे घूमेगा इसके बीच में एक एंगल बन जाएगा, ये कोन बन जाएगा, इसको बोलते हैं कोन, इसको बोलते हैं कोन। अब ये एंगल देखो, ये एकदम जीरो है, जीरो से स्टार्ट हुआ, ये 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 इधर आ गया, देखो 90 डिग्री का एंगल हो गया, this is 90 degree angle, <clears throat> इसके बीच में 90 अंश का कोन बन गया। अब ये ये क्या था, 90 से कम था, ये 90 से कम है, अक्यूट एंगल, लघु कोण, समझ में आ रहा है, न्यून कोण। ये 90 हो गया तो समकोण, काट कोण, इंग्लिश में राइट एंगल। ये 90 से ज्यादा हो गया तो ऐसे ये ऑब्ट्यूज एंगल, अधिक कोण, अधिक कोण, ऑब्ट्यूज एंगल, देखो ये 90 से ज्यादा है और ये वापस से पूरा ऐसे हो गया, इसको बोलते हैं कि स्ट्रेट एंगल 180 अंश का कोण हो गया, 180 डिग्री एंगल। तो ये सारी एंगल्स होती है। उसके बारे में बेसिक देखें तो यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा बेटा कि ये कोई एक इनिशियल आर्म है और इसके ऊपर एक दूसरा आर्म जो है ये घूम रहा है, इसको टर्मिनल आर्म बोलते हैं। ओके, तो ये डायरेक्टेड एंगल क्या होता है कि किसी भी एक दिशा में घूम रहा है, ये देखो ऐसे घूम रहा है इस डायरेक्शन में। ओके, अब तुमको मैं बताऊंगा क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है। अनिल सर घड़ी दो ये निकाल के। क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज क्या होता है? आपने घड़ी देखी है, घड़ी के कांटे होते हैं, वो किस दिशा में घूमते हैं? जिस भी दिशा में घड़ी के कांटे घूमते हैं उसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन बोलते हैं। देखो अभी एक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्या होता है, उल्टा। ऐसे क्वेश्चन आएंगे यहाँ आपके इस चैप्टर में कि दो बज के पंद्रह मिनट हो गए या दो बज के तीस मिनट हो गए, तो बताओ कि ये दोनों जो सुई है उसके बीच का एंगल कितना होगा, यानी ये एंगल है ना, ये निकालना पड़ेगा। अभी देखो नौ बज के समझो कि थर्टी एट मिनट हो रहे, नाइन थर्टी एट, तो at this time the angle traced by the hour hand and the minute hand is how much, यानी जो घंटे की सुई है और जो मिनट की सुई है उन दोनों के बीच में जो एंगल है वो कितना है। तो ऐसे क्वेश्चन आएंगे, तो डरना मत रे, मैं तुमको बताऊंगा। ओके, डोंट वरी। अब देखो ये जो कांटे है, जो घड़ी के कांटे है, ये जो सेकंड की सुई घूम रही है, दिख रहा है कि आपको? यस, हाँ दिख रहा है। तो ये ऐसे घूम रही है, तो इस दिशा को बोलते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। क्या बोलते हैं बेटा? क्लॉकवाइज डायरेक्शन, घड़ी के सुइयों की दिशा, समझ में आ रहा है? इसको क्या बोलते हैं? क्लॉकवाइज डायरेक्शन। लेकिन समझो कि अगर मैं बोलूं इसको उल्टा घुमाना है, अगर ये सुई उल्टा घूमेगा या कोई भी आर्म है, लाइन है, उल्टा घूमेगा, तो उसको बोलेंगे anti clockwise direction, anti clockwise direction. समझ में आ रहा है? अब देखो ये घूम रहा है, टाउ टाउ टैडाउ टैडाउ, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। उल्टा अगर कोई चीज घूमेगी तो anti clockwise direction. Okay, so इस तरह से है बेटा। ओके, सो अब अगर कोई इनिशियल आर्म फिक्स है और ये टर्मिनल आर्म ऐसे घूम रहा है, देखो हाँ देखना, ये देखो ये इनिशियल आर्म है, ये जो पिंक कलर है ना गुलाबी, ये टर्मिनल आर्म है समझो। अब मैं इसको घुमा रहा हूँ, ये जो ऊपर वाला टर्मिनल है, टेढ़ाऊ टेढ़ाऊ, तो ये कौन से दिशा में घूम रहा है? ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, क्योंकि घड़ी के कांटे तो ऊपर नहीं घूमते ना ऐसे, और अगर ये नीचे जाएगा तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन। ये क्या होता है? क्लॉकवाइज। चलो मैं आगे और डिटेल में बताऊंगा, टेंशन ना लो। चलो अगला देखते हैं। यहाँ पर आपके सामने देखो मैं आ, दो इमेज रख रहा हूँ, ठीक है, एकदम ध्यान से देखना। ये देखो बेटा, यहाँ पर ये इनिशियल आर्म है समझो, ये वाला, this is initial arm. Initial arm मतलब क्या होता है? जो एकदम शुरुआत का है, ओके, जो फिक्स रहता है, जो घूमेगा नहीं, हिलेगा नहीं, ये फिक्स है, ओके। और दूसरा जो ये टर्मिनल आर्म है, ये समझो ये टर्म इनिशियल आर्म से घूम के ना टर्मिनल आर्म यहाँ पर आ गया, देखो यहाँ पर आ गया। So it has traced angle, ये एंगल ट्रेस कर दिया। अब यहां से ये ऊपर आ गया, ऊपर आया, इसको बोलते हैं anti clockwise direction, anti clockwise direction. अब एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन मतलब घड़ी की सुइयों की विपरीत दिशा, उल्टी दिशा में आया, तो इसको हम लोग पॉजिटिव एंगल लेते हैं, प्लस में लेते हैं, प्लस में। अगर समझो सेम केस ऐसा रहता कि हमारा इनिशियल आर्म ये है, ये जो है ना ये इनिशियल आर्म है, ये रुका हुआ है फिक्स, ये नहीं घूम रहा है, और इसमें ना बेटा ऐसे इनिशियल आर्म है, ये पिंक वाला है ना बेटा, ये घूम के ऐसे नीचे आ गया, तो ये नीचे की दिशा में घूम रहा है। अब यहां से ऊपर से नीचे घूम रहा है ये, this is rotating from यहां से नीचे आ रहा है एंगल, तो ये क्या हो गया, घड़ी के कांटे ऐसे घूमते हैं ना, तो इसको बोलते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन। क्या बोलते हैं इसको? Clockwise direction. ओके, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। तो ऐसे जब आएगा ना घड़ी की दिशा में तो निगेटिव एंगल होगा। नहीं समझे, मैं समझाता हूँ, मैं समझाता हूँ, देखो एक मिनट, समझो कोई एक ऐसे है, ओके, ये ऐसे है, हम्म, हम्म, अब यहां पर ये इनिशियल आर्म है, कोई एक आर्म ऊपर जा रहा है और ये ऐसे डायरेक्शन है, तो ये एंटी क्लॉकवाइज है, घड़ी के सुई के विपरीत दिशा में, तो ये पॉजिटिव एंगल होगा। और समझो कोई ऐसे है, कोई एंगल नीचे आ रहा है, ऐसे ऐसे आ रहा है घड़ी के सुई की दिशा में, तो ये निगेटिव एंगल होगा। बस, यानी कि समझो मैं बोलूंगा ये प्लस थर्टी डिग्री है, और अगर समझो इसको बोलना है तो माइनस थर्टी डिग्री है, ऐसे बोलना पड़ेगा। बस याद रखना, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं अच्छे से बताऊंगा, आप समझने की कोशिश करो, डार्क पेन यूज करो, ठीक है बेटा साक्षी, ठीक है। मेजर ऑफ एन एंगल, अब मेजर कैसे होगा देखो, मेजर ऑफ एन एंगल, एक minute, measure of an angle, किसी कोण का माप, किसी कोण का माप क्या होता है। देखो अब ये एंगल है, यहां से यहां आपने अभी तक देखा था 45 डिग्री 60 डिग्री ऐसे कोई होता है। तो यहां पर बेटा दो अलग अलग सिस्टम है मापने के। ये होता है डिग्री सिस्टम जिसमें हम लोग डिग्री में मापते हैं, एक होता है रेडियन सिस्टम जिसमें हम लोग ऐसे बोलते हैं pi upon four radian, pi upon four radian को ऐसे सी लिखते हैं, जीरो को आधा कट करेगा तो क्या बचेगा सी, है ना। तो अभी हम लोग जो भी एंगल है उसको मापेंगे दो तरीके से मापेंगे। बचपन से आपने डिग्री में मापा है, अब हायर मैथमेटिक्स में हम लोग रेडियन यूज करते हैं, पाई अपॉन फोर पाई। सर ये पाई क्या है, ये तो सर्कल का एरिया फाइंड करते थे उसमें आता था, पाई होता था twenty two upon seven, pi होता था थ्री पॉइंट वन फोर। हाँ ये वही पाई है, ये वही पाई है, बट पाई की वैल्यू यहाँ पर डिग्री में आ, अगर मैं कन्वर्ट करना चाहूँ तो 180 डिग्री होता है। पाई रेडियन मतलब 180 डिग्री एक होता है रिलेशन। अभी धीरे धीरे आपको सब मैं बताऊंगा, टेंशन मत लो, एकदम अच्छे से आएगा। देखो कोई भी एंगल है उसको मापने के दो सिस्टम होते हैं, एक होता है डिग्री सिस्टम जिसको सेक्साजेसिमल सिस्टम बोलते हैं, और एक होता है रेडियन सिस्टम, जिसको सर्कुलर सिस्टम बोलते हैं। अभी मैं वो बताऊंगा। देखो यहाँ पर एक होता है ये सर्कुलर सिस्टम। सर्कुलर सिस्टम मतलब जिसको रेडियन में मापते हैं। देखो डिग्री इस तरह से होती है, रेडियन इस तरह से होता है। जैसे 180 डिग्री, 180 डिग्री ऐसे लिखते हैं, और यही रेडियन में लिखना हो तो पाई रेडियन बोला जाता है। 180 डिग्री का मतलब होता है पाई रेडियन। जैसे कि आपको पता है कि कोई भी, जैसे हम अपनी हाइट मापते हैं तो कोई कोई सेंटीमीटर में बोलता है कि इसकी हाइट 160 सेंटीमीटर, 160 सेंटीमीटर है। कोई कोई बोलता है इसकी हाइट 5 फुट 6 इंच है, समझ में आ रहा है, फुट में मापते हैं, इसकी हाइट 6 फुट है। तो जब हाइट होती है उसको मापने के दो अलग अलग सिस्टम होते हैं, कोई सेंटीमीटर में माप रहा है, कोई फुट में माप रहा है। तो वैसे ही जो एंगल होता है बेटा, ये जो एंगल होता है, इस एंगल को मापने के दो सिस्टम होते हैं, कोई डिग्री में मापता है, कोई रेडियन में मापता है। अभी जो रेडियन सिस्टम होता है इसको सर्कुलर सिस्टम भी बोलते हैं। ये अब से आपको सीखना है। 11 से अब जो भी आप एंगल की बात करोगे तो मैक्सिमम आप डिग्री में ही एंगल को मापोगे, रेडियन में सॉरी। और अभी तक जो आप माप रहे थे वो डिग्री में, हाँ अभी तक जो हम करते थे डिग्री मेजर करते थे। अब इसमें होता क्या है, इसमें होता क्या है, देखो ये जो एंगल है इसकी बात करेंगे। ये देखो ये एंगल है, हम लोग क्या करते हैं, हमारा एक प्रोटेक्टर होता है चांदा, है ना, उस प्रोटेक्टर से माप लेते हैं। अब तुम बोलेगे सर प्रोटेक्टर बोले तो क्या बोलना चाहते हो, आओ मैं तुमको दिखाता हूँ। देखो ये वाला जो है ये प्रोटेक्टर होता है, इस प्रोटेक्टर से इसको चांदा बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में डी भी बोलते हैं, प्रोटेक्टर बोलते हैं। तो ये जो प्रोटेक्टर होता है इससे हम लोग देखो ये 0 10 20 30 40 दिख रहा है, ये ऐसे आपने बहुत सारे एंगल बनाए होंगे। ऐसे रख दिया, इस प्रोटेक्टर को यहाँ रखा, वो कि कितना डिग्री का चाहिए, 40 डिग्री, तो यहाँ पर ये 40 है ना, यहाँ निशान मार दिया, फिर इससे इसको मिला दिया, तो ऐसे आपको 40 डिग्री का एंगल आता था। तो ये प्रोटेक्टर यूज करके आप ये करते थे, ये था डिग्री सिस्टम। बट अभी ये सब आपने बचपन से किया है, अब हमको क्या करना है कि रेडियन सिस्टम के बारे में ज़्यादा जानना है। तो कैसे करेंगे, देखो अभी ये जो आ, आपको अगर मैं सर इसकी बात बताऊं, एक मिनट ना, स्केल की, देखो ये स्केल होता है बेटा। अब ये स्केल है, एक मिनट ना, ये स्केल है, ये जो स्केल है समझो ये 1 सेंटीमीटर है, एक मिनट ना, अगर ये 1 सेंटीमीटर है यहाँ पर, हाँ ये समझो ये 1 है और ये समझो ये 2 सेंटीमीटर है, तो ये आप बोलते हो कि 1, ये समझो 0 है, 0 1 2, तो ये 0 1 2 ये सेंटीमीटर में माप रहे हैं। बट इसके अंदर भी देखोगे ना तो छोटी छोटी 10 लाइन रहती है। मतलब क्या कहना चाहते हो कि ऐसे होगा ना, ये 0 है, एक मिनट इसको हटा देते, ये जीरो है, ये ऐसे जीरो वन, इसके अंदर भी एक दो तीन चार, एक दो तीन चार ऐसे रहता है। तो ये जैसे जीरो से वन सेंटीमीटर है तो वन सेंटीमीटर के अंदर मिलीमीटर्स होते हैं, मिलीमीटर्स, वन मिलीमीटर। वैसे ही ये जो एंगल है, ओके, ये एंगल अगर समझो एक डिग्री का एंगल है तो एक डिग्री मतलब उसके अंदर मिनट्स होते हैं, सिक्सटी मिनट्स। क्या होते हैं? सिक्सटी मिनट्स। एक डिग्री का मतलब होता है साठ मिनट और एक मिनट का मतलब साठ सेकेंड। मतलब सम, समझाता हूँ, देखो सपोज ये एंगल है इस तरीके से और मैं बोलूँ कि ये एक डिग्री का एंगल है, ये एक डिग्री का एंगल, तो इस एक डिग्री को भी मैं साठ छोटे छोटे टुकड़े में कर सकता हूँ। जैसे एक सिक्सटी, उसमें से एक टुकड़ा रहेगा ना एक, वो होगा एक मिनट, ओके, और एक डिग्री में सिक्सटी मिनट्स होते हैं, यानी एक डिग्री के एंगल में ऐसे सिक्सटी पार्ट्स होते हैं और एक मिनट के अंदर भी सिक्सटी सेकेंड्स होते हैं। जैसे मैं बताता हूँ, एक घंटे के अंदर साठ मिनट होते हैं और एक मिनट के अंदर साठ सेकेंड होता है। वैसे ही ये वन डिग्री है, जीरो मतलब डिग्री और एक डैश मतलब मिनट और दो डैश मतलब सेकेंड। याद से देखो, एक डिग्री के अंदर साठ मिनट होता है और एक मिनट के अंदर साठ सेकेंड होता है, डबल, जैसे घंटे में होता है ना घड़ी में, वैसे ही। ये मैं और डिटेल में अभी करूंगा। तो बच्चों यहां पर बताना चाहता हूं कि एक, हाँ, तो ये एक डिग्री सिस्टम होता है। अब इसी तरीके से एक रेडियन सिस्टम होता है, पूरा डिटेल में बताता हूँ, टेंशन मत लो। तो अगर कोई यूनिट ऑफ मेजरमेंट रेडियन है, किसी एंगल को हम लोग रेडियन में माप रहे हैं तो उसे रेडियन सिस्टम बोलते हैं। अब होता क्या है कि जो पाई रेडियन है वो 180 डिग्री के बराबर होता है, 180 जो होता है ये पाई के बराबर होता है। आओ चलो ज्यादा ना पकाते हुए आपको फट से बताऊं सारी चीजें। पहले तो मैं सर्कल एक बना लेता हूं, ये सर्कल है, इस सर्कल में सपोज ये सेंटर से यहां पर ये रेडियस है और यहां से ये रेडियस है बेटा, ये दो रेडियस है। ये जो आर्क है, यहाँ पर जो आर्क दिख रहा है यहां से यहां, अगर इस आर्क का लेंथ रेडियस के बराबर रहे, अगर ये आर्क का लेंथ जो रेडियस के बराबर रहे तो इसको बोलते हैं वन रेडियन। क्या बोलते हैं इस एंगल को? वन रेडियन, ठीक है। रेडियन सी से दिखाना है। देखो पाई जो होता है बेटा, पाई रेडियन मतलब होता है 180 डिग्री। तो अगर 180 का आधा कर दिया तो 90 डिग्री, 180 का आधा 90 डिग्री, उसको बोलेंगे पाई अपॉन टू रेडियन। अगर समझो कि 180 का वन थर्ड कर दिया 60 डिग्री, तो 180 में 3 से डिवाइड किया तो 60 आता है, तो पाई में 3 से डिवाइड करना, इधर रेडियन लिखना जरूरी है। समझो 180 को 4 से डिवाइड किया तो 45 डिग्री आता, तो ये पाई को 4 से डिवाइड करना, ओके रेडियन। समझो 180 को 6 से डिवाइड किया तो 30 डिग्री आता है, तो इसको पाई बाई थ्री रेडियन लिखना। तो ये कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म है। यहाँ पर पाई का टू पाई कर दिया, टू पाई मतलब पाई का डबल, तो ये 360 डिग्री आ जाएगा, 180 का डबल। तो ये कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म है जो आपको याद रखना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, लिख लो, इसको याद रखो। ओके, एकदम मजेदार है। ओके, एक मैं बता रहा हूँ बेटा, सब बता रहा हूँ, सब बता रहा हूँ। देख बेटा, यहाँ पर टू पाई हमेशा याद रखो, पाई का मतलब होता है 180। सवाल बहुत आसान आएंगे, आप कंसेप्ट समझो। पाई मतलब होता है 180 डिग्री, पाई का डबल किया टू पाई तो 180 का डबल 360, 360 डिग्री। पाई का आधा किया, पाई अपॉन टू मतलब पाई का आधा, तो 180 का आधा किया तो 90 डिग्री। समझो इस 90 का 180 का वन थर्ड किया, तीन से भाग दिया 60, तो पाई को भी तीन से यहाँ पर भाग यानी डिवाइड कर दिया। समझ में आ रहा है? इधर 90 का आधा किया 45, तो इधर पाई बाई टू का आधा किया तो पाई बाई फोर। ये स्टैंडर्ड फॉर्म है, इतना याद करना है। <clears throat> अभी देखो यहाँ पर, हाँ, अभी यहाँ पर मैं को टर्मिनल एंगल बताने के पहले थोड़ा सा कन्वर्जन सिखाना चाहूंगा आपको कि कन्वर्ट कैसे करते हैं। समझो एकदम इजी तरीका है कि अगर आपको कोई बोल दिया कि बताओ बताओ 100 डिग्री मतलब रेडियन कितना होगा, सबसे पहला क्वेश्चन आएगा सवाल में कि आप डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करो, ऐसे सवाल आएंगे बेटा, कन्वर्ट डिग्री इनटू रेडियन। और एक उल्टा भी आएगा, उल्टा वाइसे वर्सा, कि क्वेश्चन डिग्री में दिया है बोला रेडियन करो, उल्टा रहेगा रेडियन दिया रहेगा बोला डिग्री में करो। तो कोई बात नहीं, मेरा स्टूडेंट कर लेगा सबसे पहले। कैसे? देखो मैं यहाँ पर क्या होता है, जितना भी दिया है ना उसको लिखने का और उसमें ना पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई कर देने का, आंसर आपका रेडियन में आ जाएगा, बस इतना। क्यों सर? क्योंकि वन डिग्री जो होता है बेटा वो पाई अपॉन 180 रेडियन को बराबर होता है। ये एक फॉर्मूला याद रखना कि एक डिग्री होता है पाई अपॉन 180 रेडियन होता है। तो जब भी आपको बोले कि समझो 100 डिग्री है उसको रेडियन में कन्वर्ट करो, डिग्री को रेडियन में करो, तो हम क्या करेंगे उसके अंदर पाई अपॉन 180 का मल्टीप्लाई यानी गुना कर देंगे। तो क्या आएगा देखो, जीरो से जीरो कट गया, टू फाइव जा टेन, टू नाइन जा एटीन, ऊपर क्या आया फाइव पाई, फाइव पाई, नीचे क्या आया नाइन, इधर क्या था हंड्रेड डिग्री और यहाँ पर रेडियन लिखने का था, हो गया बस। बस इस चैप्टर में इतना ही करना है, कुछ हाथी घोड़ा नहीं है। ओके, कुछ हाथी घोड़ा नहीं है, समझ में आ रहा है? थर्टी डिग्री पाई बाई टू नहीं होता बेटा, मुजम्मिल गलत लिख रहे हो। यस ओके, देखो यहाँ पर एक मिनट है बेटा, two by three sixty by, क्या बोल रहे हैं आप लोग? ओके, ये जो मैंने बताया सब परफेक्ट है बेटा, टेंशन मत ले। देख बेटा अभी समझो और एक बता दो कि समझो आपको बोला 120 डिग्री है, इसको रेडियन में कन्वर्ट करो, तो कैसे करोगे? 30 डिग्री पाई बाई टू, तीस का रेडियन, अरे हाँ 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 एक मिनट एक मिनट, ये पाई बाई सिक्स होता, thirty degree pi by six, वो मैंने यहाँ थ्री लिख दिया था, पाई बाई थ्री सिक्सटी होता है और थर्टी डिग्री मतलब इसको हम सिक्स से डिवाइड करते हैं, वन एटी को सिक्स से डिवाइड करते तो thirty degree pi by six होता है। यहाँ पाई बाई थ्री मैंने लिख दिया था रिपीट, वो सिक्सटी होता है। स्क्रीनशॉट ले लो, ये करेक्शन था, यहाँ पर सिक्स है, थ्री लिख दिया था गलती से। चलो यहाँ देखो, अभी आगे देखो, यस 120 डिग्री, 120 डिग्री क्या होगा देखो, एकदम जो भी है उसको रेडियन करना, उसको पहले लिख लो 120, फिर क्या करो, ये पाई अपॉन 180, पाई अपॉन 180 से इसको क्या करो, मल्टीप्लाई कर दो, जीरो से जीरो कट हो गया, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व हो गया, सिक्स थ्री ज़ा एटीन हो गया, यहाँ पर two into pi two pi हो गया एंड अपॉन थ्री यहाँ पर रेडियन हो गया। ये 120 डिग्री का हमने कर लिया। तो इस तरीके से बहुत सिंपल है, बस इतना ही करना है। कोई भी अगर डिग्री सिस्टम में दिया होगा तो ऐसे करना है, ठीक है। क्या लिख रहे हो? यस, चलो इसको अभी आप स्क्रीनशॉट ले लो, ये वाला देखो, यहाँ पर पाई 180 डिग्री होता है, उसका डबल किया तो 360, 180 का आधा 90 तो पाई का आधा 90, पाई अपॉन 360 डिग्री होता है, पाई अपॉन 4 45 डिग्री होता है, पाई अपॉन सिक्स जो होता है 30। कैसे पाई को 180 समझो, 180 को 6 से डिवाइड किया तो सिक्स थ्री सा एटीन जीरो, तो ये 30 डिग्री हो गया। हाँ? ये पाई बाई सिक्स होता है, पाई बाई टू नाइनटी डिग्री होता है, 180 का आधा 90 होता है। ये ये स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। हाँ नितिन हो गया बेटा, नितिन ये मैंने इधर थ्री लिख दिया था गलती से, सिक्स हो गया बेटा, ठीक है। कंसेप्ट पे ध्यान दो, सवाल सीखो, बस आ गए जो मैंने बताया, अगर आपको वो समझ में आ गया तो हो गया। चलो एक उल्टा भी बताता आपको कि अगर रेडियन रहे तो क्या करने का। देखो बेटा अगर रेडियन रहे, देखो अगर रेडियन रहे बेटा, सपोज आपको बोल दिया two pi upon three radian है और बोला कि इसको डिग्री में करो, बस ऐसे ही सवाल आने वाले इस चैप्टर से। अगर ये आपको आ गया तो चैप्टर आ गया समझो। तो तुम बोलोगे सर कैसे करने का, तो यहाँ पर एक फॉर्मूला है कि एक रेडियन होता है ना वो 180 अपॉन पाई डिग्री होता है, समझे क्या? ये देखो इस तरीके से, इस तरीके से। और एक डिग्री होता है ना वो पाई अपॉन 180 रेडियन होता है, अभी जो पीछे बता है। तो उल्टा करना है तो ऐसे करना है, रेडियन टू डिग्री करोगे तो पाई नीचे रखने का और डिग्री से रेडियन करोगे तो पाई ऊपर रखने का। अभी देखो इसको कैसे करेंगे, two pi upon three radian है, हमको बोला इसको डिग्री करो तो ये टू पाई अपॉन थ्री लिख दो, यहाँ पर टू पाई अपॉन थ्री लिख दो। अब यहाँ क्या करने का कि देखो रेडियन से डिग्री करना है, रेडियन से डिग्री तो 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई करना है, किससे, 180 अपॉन पाई से। जब भी रेडियन से डिग्री करते हैं ना पाई नीचे लिखते हैं। अब ये जो आएगा ये डिग्री में आएगा बेटा, ओके, पाई से पाई कट हो गया, ओके। अब इसको कट करो, थ्री से कट करो, थ्री सिक्स एटीन जीरो, टू इंटू सिक्सटी बचा, साठ गुणिले दोन एकशे वीस, एक सौ बीस डिग्री आ गया। Two pi upon three Radian is equal to one. देखो कितना आसान है, बस ऐसे ही सवाल आने वाले, ऐसे ही सवाल आने वाले हैं। ओके, प्रगति मानते सर पूरा डिटेल में पढ़ाना, कल का इलेवेंथ एमएसटी का मतलब हम सीख पाएंगे। ओके ओके बेटा, यस यस, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। अभी एक और करते हैं इसके अंदर। हाँ, अगर मैं बोल दूं तुमको कि पाई अपॉन फाइव रेडियन है तो बताओ कितना डिग्री होगा। तो देखो रेडियन जब भी होगा ना, ये पाई अपॉन फाइव ऐसे ही लिख देना, इंटू रेडियन से डिग्री करना है तो रेडियन से डिग्री करने में वन एटी अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर देना, वन एटी अपॉन पाई से, तो पाई से पाई हो जाएगा कैंसिल, पाई से कैंसिल किया फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थ्री आया फाइव सिक्स जा थर्टी, तो थर्टी सिक्स डिग्री आ गया। ये आ गया पाई अपॉन फाइव रेडियन, ठीक है, ये आ गया बेटा। तो इस तरीके से है, याद रखना, ऐसे करना है। ओके चलो, अभी ये एक पहला कंसेप्ट हो गया। आप लोगों को जो एक्सरसाइज करोगे यहाँ पर पहला एक्सरसाइज, उसके अंदर मोस्ट ऑफ ऐसे ही क्वेश्चन है, डिग्री से रेडियन करो, रेडियन से डिग्री करो। अभी एक और टाइप का क्वेश्चन एक्सरसाइज में आएगा जो आप कर लोगे, वो है को टर्मिनल एंगल। क्या है ये को टर्मिनल एंगल? को टर्मिनल एंगल मतलब क्या कि एक ऐसा एंगल जिसके सपोज यहां पर मैं लेता हूं, एक ये इनिशियल आर्म है और ये टर्मिनल आर्म है। सपोज ये एक एंगल, एकदम ध्यान से देखना बेटा, बहुत मजा आएगा। हाँ आ, हाँ, पाई की जगह पे 180 लिया तो चलेगा क्या आशुतोष? हाँ ले सकते हैं, बट फॉर्मूला यूज करो। Okay, suppose this is angle, this is initial arm, starting का आर्म है, बाजू है, ये फिक्स रहेगा। This is terminal arm, ये रोटेट होगा, पिंक वाला जो है घूमेगा। अभी समझो इसके बीच में 30 डिग्री का एंगल है, कितना है? 30 डिग्री का, 30 अंश का। अभी क्या होगा, इनकी पोजीशन देख के रखो। समझो कि ये वाला घूमा घूमा, आ हा हा, घूमा घूमा, इंडिया पाकिस्तान थाईलैंड अफगानिस्तान तालिबान, घूम घूम के पूरा एशिया घूम घूम के, पूरा घूम घूम के वापस उधर आ गया, एक राउंड मार के वापस आ गया उधर। तो अभी आप देखोगे, आपने समझो आंख बंद किया था, आपको पता ही नहीं है घूम के आ गया। बोलोगे सर ये जिधर था उधर ही है, ये जिधर था उधर ही है, नो चेंज। लेकिन पहले ये तीस अंश था, तीस डिग्री था, लेकिन अब ये पिंक वाला ना, ये पूरा एक चक्कर मार के घूम फिर के आ गया इधर, वापस बैठ गया इसे। इसका मतलब क्या कि दोनों का पोजीशन सेम है, लेकिन उसने एक राउंड मार लिया है। तो क्या होगा देखो, हाँ तो क्या होगा देखो, पहले अगर मैं बोलूं, एकदम ध्यान से देखना, पहले अगर मैं बोलूं कि ये इनिशियल आर्म है और ये सपोज थर्टी डिग्री है, ये कितना है थर्टी डिग्री, ओके, और तुमने आंख बंद की या तुम किधर चले गए, और इनिशियल आर्म ऐसे ही है, और ये जो था ना, ये ये शाना, ये वाला, ये ऐसे घुमा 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 वापस पूरा राउंड मार के वापस इस पोजीशन पर आके फिर से ऐसे हो गया।
अब ये कितना डिग्री हो गया पता है? ये एक राउंड मारने में, एक राउंड मारने में 360 डिग्री होता है। एक चक्कर का मतलब होता है, देखो ये होता है 90, ये होता है देखो यहाँ से ये जीरो होता है, ये 90 होता है, ये 180 होता है, ये 270 होता है, ये 360 होता है। एकदम ध्यान से देखो, बहुत प्यार से बताऊंगा अच्छे से। देखो ये 0, 90, 180, ये 270 और ये 360। एक चक्कर मारने में 360 अंश का कोण बनता है। In one circular round it makes 360 degree angle. तो याद रखना। अब इसने एक राउंड मारा पूरा तो कितना हो गया, 360 डिग्री हो गया। लेकिन वापस से अपने पोजीशन पे आया तो यहां से ये पोजीशन क्या थी, 30 डिग्री, ये 30 डिग्री था, लेकिन ये पूरा घूम के आया 360, फिर प्लस 30, तो कितना हो गया, 390 डिग्री हो गया। अब दो एंगल है, एक 30 डिग्री है और एक 390 है। ये दोनों एंगल के अंदर खासियत क्या है कि दोनों की पोजीशन सेम है। इनिशियल आर्म जहां था इनिशियल आर्म वहीं पर है, टर्मिनल आर्म जहां था वो यहीं पर है, यहां पर टर्मिनल आर्म यहीं पर है। लेकिन इसने अभी चलना शुरू किया था 30 डिग्री चला था, इसने चलना शुरू किया एक राउंड कंप्लीट करके वापस उधर आ गया। समझ में आ रहा है? तो यहां पर इसके एंगल को हम 39 डिग्री का एंगल बोलेंगे। लेकिन सर कहना क्या चाहते हो भाई, देख ये भले ये 30 39 है लेकिन इनकी पोजीशन सेम है, इन दोनों को बोलेंगे को टर्मिनल एंगल। क्या बोलेंगे बेटा? को टर्मिनल एंगल, कि इनका जो टर्मिनल आर्म है वो सेम पोजीशन पे। जैसे कि देख ये इनिशियल आर्म है बेटा और ये है 30 डिग्री मैंने किया है जो मैंने बताया। अगर समझो कि एक एंगल ऐसे घूम के वापस आ जाए तो ये 390 डिग्री हो गया। तो इसका जो टर्मिनल आर्म है वो एक ही पोजीशन पे सेम, दोनों एंगल का टर्मिनल आर्म एक ही पोजीशन पे, तो इसको बोलते हैं को, को मतलब सेम, सेम टर्मिनल एंगल, यानी कि इसके जो टर्मिनल एंगल है, टर्मिनल आर्म से बना एंगल वो सेम है, तो इनको को टर्मिनल एंगल बोलेंगे। तुम बोलेंगे सर सवाल कैसे आएगा बताओ, तो सवाल ऐसे आएगा, सवाल ऐसे आएगा कि 30 degree and 390 degree check करो कि ये को टर्मिनल एंगल है क्या, चेक करो कि ये को टर्मिनल एंगल है क्या। तो कैसे करने का, इन दोनों को हमेशा माइनस कर देने का, बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस कर देने का, बस इतना ही। तो 0 6 3 6 बस यही आना चाहिए। अगर आपका आंसर माइनस करने पे 360 या उसका डबल या इसका ट्रिपल या इसका चौपल या मल्टीपल आता है, मतलब आपका जो भी डिफरेंस आ रहा है, एक मिनट, 360 एन आ रहा है, मतलब 360 का मल्टीपल आ रहा है, आपका जो अंतर है 360 के पहाड़े में आ रहा है, जैसे कि 360 आ गया या तो इसका डबल 720 आ गया या ट्रिपल आ गया, तो हम बोलेंगे यस ये दोनों जो वैल्यू दी है ये को टर्मिनल एंगल है। 30 और 390 को टर्मिनल एंगल है, उनका टर्मिनल आर्म जो है एक ही पोजीशन पे रहेगा। सर और बताओ और बताओ और बताओ, चलो एक तुमको बोलता हूं 40 फाइव और थ्री फोर्टी फाइव, नहीं थ्री फोर्टी फाइव नहीं, थ्री नाइन्टी फाइव। ओके, अब मैं बोलूं बताओ ये दोनों जो है ना ये को टर्मिनल एंगल है क्या, तो आप क्या करोगे, सीधा माइनस करने का, थ्री नाइन्टी फाइव इसमें से माइनस किया फोर्टी फाइव, थ्री सिक्सटी आना चाहिए, बात खत्म, थ्री सिक्सटी दे दो, फाइव में से फाइव गया जीरो, वाव, नाइन में से फोर गया फाइव, वाव, थ्री, ओ हो हो गलत जवाब, थ्री सिक्सटी नहीं आया, थ्री सिक्सटी नहीं आया तो क्या करेंगे, थ्री सिक्सटी नहीं आया तो क्या करेंगे, हम बोलेंगे ये दोनों को टर्मिनल एंगल नहीं है, को टर्मिनल एंगल नहीं है। तो आपकी एक्सरसाइज का पहला सम बिल्कुल ऐसे ही, बहुत मजा आने वाला है, बहुत मजा। और जिसका कंसेप्ट क्लियर है वो पूरा खुद से ही कर लेगा। निगेटिव आया तो सर निगेटिव होगा ना तो भी देखो इस तरह से बताता हूं, रुको अभी सम आएगा ना उसमें ही हम लोग देखेंगे, टेंशन मत लो। अभी सम आएगा उसमें निगेटिव, देखो आ गया सम आ गया, वाह जिसका इंतजार था वो आ गया। So question number one, exercise 1.1 guys be ready, क्या आप तैयार हो? नोटबुक और पेन लेके बैठो और मेरे साथ आप सॉल्व करना। ओके यस, मेरे साथ आप सॉल्व करना। Determine which of the following pairs of angles are coterminal. बताओ कि कौन सी जोड़ियां जो है को टर्मिनल एंगल है। तो पहली जोड़ी दी है पहले के ए में, भाई आपके बुक के मैथ्स वन का पहला चैप्टर है साइंस एंड आर्ट्स का, कॉमर्स को ये चैप्टर नहीं है बट देख लो एक दो दिन में खत्म हो जाएगा, फिर मैं कॉमर्स का भी चैप्टर चालू करता हूँ। देखो determine which of the following pairs of angles are coterminal. तो भाई पहला क्वेश्चन 210 और माइनस एक सौ पचास। अभी एक अपना बच्चा बोला सर माइनस एंगल होगा तो कैसे करने का, भाई देख तुझे ही बता रहा हूँ, सीधा सीधा क्या करना, इसमें दोनों में बड़ा कोण सबसे पहले पहचाने का, बड़ा कोण, तो जो पॉजिटिव है बड़ा रहेगा, जो निगेटिव है छोटा रहेगा। यस, तो हम क्या करेंगे, पहले बड़ा है सर 210, फिर छोटा कोण माइनस एक सौ पचास, तो ये बड़े में से इस छोटे को माइनस कर देने का, बड़े में से छोटे को माइनस कर देने का, तो क्या आएगा 210, ओके माइनस माइनस प्लस 150, कितना आ गया जीरो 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 एक पाँच छः तीन सौ साठ डिग्री। ये आपको मैंने क्या सिखाया था, 360, 720, ओके फिर 1080, 1440 एंड सो ऑन। अगर 360 के टेबल में 360 का पहाड़ आ जाएगा तो हम बोलेंगे यस, हम यहां पर लिखेंगे कि यहां पर ये this is it is multiple of three, difference is, difference is, difference यानी अंतर, difference is multiple of 360 degree. इनका जो डिफरेंस है यानी अंतर है माइनस करने पर, वो 360 का मल्टीपल आ रहा है, 360 इंटू वन है ये। देयरफॉर ये दोनों एंगल 210, यहाँ देयरफॉर कैसे लिखना है वो देख लो एक मिनट। हाँ, देयरफॉर मतलब होता है इसलिए, इसलिए तीन बिंदु रहती है। 210 degree and minus 150 degree are coterminal angle.
इसको को टर्मिनल, इस तरह से दो लाइन हमेशा लिखने का। अगर ये डिफरेंस 360 के मल्टीपल में नहीं है तो हम लिखेंगे difference is not multiple of 360, therefore these angles are not coterminal angle. बस भाई पहला सवाल हो गया, ऐसे ही करना है। दसवीं में उल्टा इससे हार्ड होते थे, कितना इजी है देखो। यस कितना इजी है, क्या बोल रहे बेटा? यस सचिन ने दूसरा क्वेश्चन भी कर लिया, अरे बाबा स्क्रीनशॉट ले लो इसका। बस इसको याद रखना कि माइनस करने पे सिर्फ 360 नहीं 720 आए तो भी चलेगा, 1080 आए तो भी चलेगा, 40 कुछ भी ऐसे 360 का मल्टीपल आए तो चलेगा। भाई आ गया चैप्टर नंबर वन आ गया आपको पूरा, यस आ गया, आप स्कॉलर हो गए। यस फिर से वही क्वेश्चन 360 और माइनस थर्टी, क्या करेगा? माइनस कर दे 360 डिग्री माइनस कर दे उसमें से माइनस थर्टी, क्या करेगा? देख 360, ओके एकदम ध्यान से देख, minus minus plus thirty degree, बाबू देख zero zero six three nine, ओहो गलत जवाब, 360 आना चाहिए था, 390 आ गया, गलत है तू। तो हम लोग यहां लिखेंगे it is not, it is not multiple of, it is not multiple of 360 degree, 360 का मल्टीपल नहीं है। देयरफॉर, देयरफॉर मतलब इसलिए, ये दोनों का नाम लिखो 360 degree and minus thirty degree are not, not मतलब नहीं है, को टर्मिनल एंगल्स, ये को टर्मिनल एंगल्स नहीं है। समझ में आ गया बेटा? कितना आसान है देखो, दो क्वेश्चन हो गया। क्या बोलती पब्लिक? यस, अरे वाह वाह वाह, आ रहा है बच्चे लोगों। देखो क्या है ना बेटा, कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी चीज की थियोरी और कंसेप्ट। एक बार आप उसके बारे में उसका पूरा हिस्ट्री ज्योग्राफी सब जान गए कि एक्चुअल में यह होता क्या है, फिर सवाल कोई भी कुछ भी उठा के दे दे, तुम ऐसे चुटकियों में कर लोगे। देखो कितना आसान है, बहुत आसान है बेटा। अगला क्वेश्चन देखो, यस, ओ हो दादा, अरे ये क्या आ गया, ये माइनस वन एटी डिग्री आ गया और ये एक प्लस एक माइनस है। तो सबसे पहले जो बड़ा है उसको चुन, जो बड़ा है उसको पहला रख, बड़े को इज्जत दे, ओके, छोटे को बाद में ले। ओके चल बेटा, बड़ा कौन, प्लस वाला 540 वो ले लिया, उसमें से माइनस कर, किसको करेगा सर माइनस, इसको रे माइनस वन एटी को माइनस कर सर, माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा ना, हाँ माइनस माइनस प्लस, प्लस कर देना, डरता काई को है। ये ले 540 और माइनस माइनस प्लस 180 आ गया। अब कर zero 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 four eight twelve five one six one, ओ थ्री सिक्सटी तो आया नहीं, अरे बाप रे, अरे बाप रे थ्री सिक्सटी नहीं आया, मैं क्या करूं क्या करूं, 360 तो आया नहीं भाई, चलेगा क्या, 720 आया चलेगा, अरे चलेगा ना, तुमको अभी बताया था ना मैं, क्या बताया था कि 360 का मल्टीपल है तो भी चलेगा, इसका डबल 720, इसका ट्रिपल 1080, इसका चौपल 1440 एंड सो ऑन, कोई भी आएगा तो चलेगा। इसका मतलब मैं ऐसे लिखता हूं ना, टू इंटू थ्री सिक्सटी, तो ये 360 का मल्टीपल है, डबल है। सो हम यहाँ पर लिखेंगे इट इज मल्टीपल ऑफ, या दिस इज भी लिख सकते हैं, मल्टीपल ऑफ 360 डिग्री। देयरफॉर ये दोनों एंगल 540 माइनस 180 डिग्री। ओह एक मिनट, क्वेश्चन कैसे था पहले, कौन था देखो, माइनस वन एटी था, तो पहले उसको लिखो minus one eighty degree 540 degree are co terminal angle. आ गया, आ गया, आ रहा है समझ में बच्चों, आ रहा है समझ में? अब तुम बोलोगे सर 360 नहीं आया, 720 आया, चलेगा, उसके पाड़े में आता है। सर 360 का पाड़ा याद करना पड़ेगा क्या? अरे नहीं रे, ये देखना 360 के 4-5 याद रख। सर हम इतना हाइपर नहीं होते। <laughs> डिलीटेड का मैं वीडियो देता हूँ बेटा आप लोग को, कौन कौन से डिलीटेड है डिटेल में दूंगा। चलो चलो देखते हैं तुम लोग करोगे। यस चलो जल्दी जल्दी। ये सब 360, ये सब यूट्यूब वीडियो की क्वालिटी है, प्रो गेमर बोल रहे हैं, हाँ वीडियो की क्वालिटी देखते हैं भाई, इधर से ही आता है सब। Determine which of the following pairs of angle. देखो अभी आप यूट्यूब के वीडियो देखते हो तो क्वालिटी में देखते हो ना, पहले वन सौ, एक सौ चौवालीस आता है, फिर 360 आता है, फिर 720 मतलब एच डी क्वालिटी है ना, 180 मतलब 1080 मतलब फुल एच डी क्वालिटी <laughs> तो होता है ऐसे। फिर एक जो 1440 लिया ये भी होता है, ये भी पिक्चर क्वालिटी है। उसके बाद फुल एच डी के ऊपर फोर के आता है ना, उस हिसाब से। चलो देखो यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन तो सेम ही रखा है, determine which of the following pairs of angles are coterminal, मतलब वही है, उसी के अंदर चौथा है, पहले के अंदर चौथा क्वेश्चन। क्या लग रहा है ये तुमने किया क्या, आ गया क्या, तुम बताओ बेटा। कॉम्प्लेक्स नंबर का देख बेटा, आधा चैप्टर हो गया, बहुत बड़ा था ना, तो तुमको थोड़ा सा वेराइटी मिले करके मैंने बीच में पैरेलल में दूसरा चैप्टर दूसरी बुक का चालू कर दिया। वो मैथ्स टू था, ये मैथ्स वन है, तो ये अभी दो तीन लेक्चर में खत्म हो जाएगा, फिर कॉम्प्लेक्स नंबर के जो बचे हुए क्वेश्चन है खत्म कर लेंगे। अरे आ गया, आ गया बेटा, रूट में आया तो रूट में नहीं आएगा, रूट में कैसे आएगा एंगल, देख कैसे करेगा, 675 ले लेगा बेटा, बड़ा कौन 675, उसमें से माइनस कर ये वाला माइनस फोर जीरो फाइव कर दिया सर, कर दिया, करना भाई, अरे करना, minus minus plus four zero five, sir बड़ा आ रहा है, डर लग रहा है, अरे डरता क्यों है, बचपन का प्लस है। Five five ten one seven zero seven one eight six four ten, अरे टेन एटी पिक्सल आ गया, फुल एच डी आ गया, देख लो फुल एच डी देखो, बोलो ना 360 का 3 गुना होता है, समझ में आ रहा है क्या? ये इधर आंसर नहीं है, रुक। Okay so this is three into three sixty, तीन सौ साठ का ट्रिपल किया तो आता है। बाद में दो लाइन लिख देना, क्या लिखेगा, इट इज मल्टीपल ऑफ या डिफरेंस इज, इट इज लिख रहा ना, इधर डिफरेंस इज बोला था ना पहले लिखने, अब लिखोगे difference, difference is multiple of 360 degree, therefore, therefore यानी इसलिए minus four zero five degree six seventy five degree are co terminal angles. ये बार बार लिखना है भाई, लिखने का ही मार्क्स है, समझ गए लाला?
समझ गए? यस, चलो आगे जाते हैं। अरे सर कितने क्वेश्चन है? है ना भाई, है यहाँ पर कितने क्वेश्चन है बता देता हूँ भाई। छह क्वेश्चन है, छह क्वेश्चन है। एक मिनट, नहीं नहीं छह नहीं है, एक मिनट, ओ छह क्वेश्चन है, ठीक है। चलो 860 डिग्री और 580 डिग्री आ रहा है तुम लोग को? यस, फिफ्थ नहीं है क्वार्टर में। अरे बच्चे पहले ही आंसर दे रहे बाबा, या यस पहले ही आंसर दे रहे। ए कॉलेज कभी मिलेगा 11th का? 27 तारीख को मिलेगा, आज नहीं मिलेगा कॉलेज, 27 तारीख को कॉलेज अलर्ट होगा तुम लोग का। चलो 860 डिग्री 580 माइनस कर दो ना सर, सीधा 860 माइनस 580 करो करो, जीरो में से जीरो का जीरो सर, लेकिन सिक्स में से एट नहीं जाता। अरे तो कैरी कर, इससे एक मांग ले, बोरो कर, सॉरी उधार ले। 16 में से 8 गया तो 8, फिर इधर क्या बच गया 7, 7 में से 5 गया तो 3, ओ हो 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 जीरो जीरो आठ आठ सोलह, गलत हो गया क्या? एक मिनट एक मिनट, जीरो में से जीरो गया जीरो, सोलह में से आठ गया तो आठ, ये सात, सात में से पाँच गया दो, अरे मैंने तीन लिख दिया, इधर से एक उधार लिया था ना, 280 आ गया, 280 आ गया। यस यस यस, होमवर्क दे दो, ये खुद कर लो, ये को टर्मिनल एंगल नहीं है, ये को टर्मिनल एंगल नहीं है, ठीक है। चलो आगे देखो, खुद से करना ये। यस नेक्स्ट, और एक लास्ट वाला 900 माइनस 900। तुम बोले अरे देवा इतना बड़ा बड़ा देता है तुम लोग, अरे क्या करेगा, बुक में है ना यही। यस 280 आया, यस यस 280 आया तो लो क्वालिटी। हाँ यस, कोई निकलो मत बेटा, कोई निकलो मत, अभी बहुत मजा आने वाला है, ये बहुत मजा आने वाला है। देखो अभी सीधा सीधा देखो, बड़ा को 900 माइनस, उसमें से माइनस 900 माइनस किया तो 900 minus minus plus 900 plus 900 guys, 900 plus 900 9 9 1800। और ये 360 का मल्टीपल है क्या? अरे है ना, ये देख 360 उसका डबल 720, तीन सौ साठ एक कम तीन सौ साठ, तीन सौ साठ दूने सात सौ बीस, तीन सौ साठ तीन एक हजार अस्सी, तीन सौ साठ चौके चौदह सौ चालीस, तीन सौ साठ बचे एक हजार आठ सौ, ऐसा हाँ। अबे 360 का 10 बार करेगा तो 3600 आएगा, उसका आधा किया तो 1800 आता है ना, पांच बार किया तो। तो this is what five times of 360, तो ये है ना मल्टीपल, तो ये को टर्मिनल एंगल है। बस भाई बस, डर गए क्या? यस, अजीजूर बोलता है यस, तो हो गया। अब आओ चलो कुछ अलग देखते हैं, अब कुछ अलग करेंगे, मजा आएगा। ओके यस यस, आ जाओ बेटा, यस आ जाओ। <clears throat> अभी वन में बी आ गया, वन में बी, अब अलग क्वेश्चन है। वन में बी, क्वेश्चन नंबर वन का बी बोलता है draw the angle of the following measures and determine their quadrants. अब आएगा ना मजा, बोलता है कि एंगल बनाओ। ज्योमेट्रिक कंस्ट्रक्शन टेंथ में किया था आपने, सर्कल वगैरह बनाया था, वैसे बनाना है एंगल। तो कैसे बनाएंगे देखो, बोलता है माइनस वन फोर्टी डिग्री का एंगल बना के बताओ। बोलो हाई अब भी बताएगा, कैसा बताएगा? तो कभी भी स्केल ले लो और वाई एक्सिस बना डालो, ऐसे स्केल लेके वाई एक्सिस बना डालो, फिर एक्स एक्सिस बना डालो, ऐसे एक्स और वाई एक्सिस बना डालो। तुम लोग को बचपन से एक चीज याद है, इसको पहला क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको दूसरा क्वाड्रेंट बोलते हैं, ये तीसरा क्वाड्रेंट होता है, ये चौथा क्वाड्रेंट होता है बेटा, और ये ओरिजिन होता है। बस इसको कार्टेशियन सिस्टम बोलते हैं। एक्स और वाई दो एक्सिस कभी भी बनाने का, कभी भी ग्राफ जो करते थे ना उसके जैसे हमेशा एक्स और वाई एक्सिस बनाने का। अब यहां पर देखो ये 140 डिग्री का एंगल है बट माइनस, माइनस कब सिखाया था मैंने? हमारी जो घड़ी होती है, अब देखो अरे अपन ने यहां से बढ़ाना चालू किया, सवा दस बज गए, कोई बात नहीं, यहां तक आने दो फिर बंद करेंगे लेक्चर। ये देखो ऐसे ऐसे जा रहा है, इसको बोलते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन, और जब ऐसे नीचे जाता है क्लॉकवाइज डायरेक्शन तो माइनस आता है। मैंने आपको बताया था निगेटिव एंगल, याद है? नहीं भी याद है तो कोई बात नहीं। तो यहां पर अब मुझे अगर बताना है 140 डिग्री, तो देखो ये हमारा मेन इनिशियल आर्म रहता है, this is initial arm. 140 degree minus है मतलब यहां से नीचे जाने का, समझ में आ रहा है? अगर प्लस होता तो यहां से ऊपर जाने का। हमेशा जो है ये जो ये होता है ना, ये इसको स्टैंडर्ड पोजीशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Standard angle. स्टैंडर्ड एंगल क्या होता है, ध्यान से सुनो। स्टैंडर्ड एंगल मतलब जिसका इनिशियल आर्म, जैसे कि ये है और ये है, ये जो इनिशियल आर्म है, ध्यान से देखना, ये ये इनिशियल आर्म हमेशा एक्स एक्सिस पर होना चाहिए, यानी हमारा एंगल, हमारा कोण हमेशा एक्स पर रहेगा। पहला साइड ये जो है हमेशा फिक्स वाला जो है ना, ये जो जड़ साइड है फिक्स, वो हमेशा एक्स एक्सिस पर रहेगा बस। और ये ऊपर वाला टर्मिनल आर्म घूमेगा किधर भी जा, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड एंगल। ध्यान से देखना। अब ये बोलता है माइनस है, माइनस मतलब नीचे आएगा, माइनस मतलब नीचे। देखो ड्रॉ करना सिखा रहा हूं, देख ले 140 डिग्री। अब देख बेटा कैसे होता है, ये जीरो डिग्री है, दिस इज जीरो डिग्री. ऊपर जाएगा तो ये प्लस नाइन्टी होता है, ये प्लस वन एटी होता है, ये प्लस टू सेवेंटी होता है, ये प्लस थ्री सिक्सटी होता है, ऊपर से ऐसे आएगा तो। लेकिन अगर समझ माइनस चाहिए तो कैसा करने का देख बता दो, माइनस में अलग करने का, माइनस में ये करने का, ये जीरो ऐसे आया तो ये 90 डिग्री बट माइनस में क्लॉकवाइज उल्टा जा रहे, फिर ऐसे आया तो ये 180 होगा बट माइनस में, फिर ये देखो यहां से ऐसे आके इधर आ गया तो माइनस टू सेवेंटी, और वापस इधर आ गया तो माइनस थ्री सिक्सटी। माइनस मतलब ऐसे क्लॉकवाइज डायरेक्शन। कितना बोला है? 140। तो मापने की जरूरत नहीं है, ऐसे अंदाज से मारने का। देख 140 मतलब यहां से यहां तक आया तो 90, और 90 में कितना 50 चाहिए, और ये 50 अंदाज से मार देने का, अंदाज से ये आ गया। तो इधर लिख देने का माइनस वन फोर्टी डिग्री, खत्म बस। इसने क्या बोला था? Draw the angle of the following measure, तो ड्रॉ कर दिया, मापने की जरूरत नहीं, तो प्रोटेक्टर से करेगा तो भी चलेगा, बट अंदाज से कर दे, ड्रॉ कर दे। एंड डिटरमाइन देयर क्वाड्रेंट्स। अब देख ये जो एंगल यहां से यहां आया है कौन से क्वाड्रेंट में? फर्स्ट में है क्या? नहीं। सेकंड में है क्या सर? नहीं। थर्ड में है क्या? अरे हाँ थर्ड में आया है, तो थर्ड में है, वेरी गुड। फोर्थ में भी नहीं है, ये दिख रहा है वो मत देखो, ये लाइन देखने का। तो डिटरमाइन देयर क्वाड्रेंट, तो यहां पर लिखेंगे को, यहाँ पर एक मिनट ऐसे लिखेंगे minus one forty degree angle minus one forty degree lies in fourth quadrant. बस हो गया, इतना ही करना है। अभी कुछ बच्चे बोलेंगे सर अच्छे से समझ में नहीं आया पूरा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, थोड़ा तो समझा ना, थोड़ा दूसरा करते पूरा समझेगा, गारंटी। यस देखो अभी दूसरा करते, बी का दूसरा 250 डिग्री, पूरा समझेगा। रे बाबा तू ध्यान दे, तू फक्त इकडे लक्ष दे, यहां पर ध्यान दे। यस यस, ये स्टेट बोर्ड का बुक है, MaharashtraBoard, proud to be Maharashtrian. We are learning, I am teaching from MaharashtraBoard text book, not from NCERT. NCERT सिखाने के लिए दुनिया वाले सिखा रहे हैं, महाराष्ट्र बोर्ड के लिए मैं सिखा रहा हूं, ठीक है। ये महाराष्ट्र बोर्ड की बुक है। तो 250 डिग्री गाइस, 250 डिग्री कैसे करेंगे? सीधा सीधा देखो आपको बता देता हूं। सबसे पहले हमेशा क्या करना है, हमेशा हमेशा इस तरह से लाइन ड्रॉ करनी है, वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, हमेशा स्केल यूज करना आप लोग, ओके, एक्स और वाई एक्सिस। इसके बाद क्या करना है, 250 डिग्री प्लस है, ये प्लस है मतलब क्लॉकवाइज ऊपर, एंटी क्लॉकवाइज ऊपर से जाएगा हिस्सा, प्लस है मतलब हमेशा मैंने क्या बताया बेटा कि जो इनिशियल आर्म है फिक्स रखने का, स्टैंडर्ड पोजीशन, यहां से ये इनिशियल आर्म फिक्स रहेगा। एक एंगल का एक साइड है ना, ये हमेशा फिक्स रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। ये जो दूसरा टर्मिनल आर्म है ना, ये घूमेगा ऐसा, ये प्लस है माइनस नहीं है, तो ये ऊपर घूमेगा। इसके पहले माइनस था तो नीचे घुमाया, समझ गए। 250 है तो देखिए जीरो अगर लेते हैं तो ये 90 होगा और ये 180 होगा, 90 90 बढ़ाने का, ये 270 और ये 360, ठीक है। अब कितना है देख 250, तो जीरो से 90, 180, 270, अरे अरे 250 ज्यादा हो गया, 270 ज्यादा हो गया 250 से, इससे थोड़ा कम रहेगा। अंदाज से ऐसे मार, एक मिनट ना बेटा, अंदाज से ऐसे मार दो ऐसे, तो कैसे आ गया देखो, यहाँ से जीरो, नाइन्टी, वन एटी और ये अंदाज से मारा कितना था 250, तो हमने यहाँ पर कहीं तो लिख देने का, क्यों? क्योंकि आगे जाएंगे तो 260 और 270, ये व्हाइट लाइन है 270 डिग्री का है, तो उससे कम रहना चाहिए, तो आ गया। अभी देख क्वाड्रेंट कौन सा था, ये वन हमेशा फिक्स रहता है, टू थ्री फोर। हमको पूछा था कि पहले ड्रॉ करो, तो कर लिया। भाई बोला कौन से क्वाड्रेंट में, तो भाई ये तीसरे में आ रहा है ना, तीसरे में, तो हम लिखेंगे 250 degree angle, angle 250 degree lies in third quadrant, इसमें है थर्ड क्वाड्रेंट में है। बस अभी समझा, अभी समझा होगा तुम लोग को, अभी भी नहीं समझा, अच्छा और थोड़ा समझा और बताता हूँ, टेंशन नहीं लेने का। यस, 20 कदम पीछे आचना, वेरी गुड। प्रोटेक्टर यूज कर सकते हैं, हाँ प्रोटेक्टर यूज करो, बट प्रोटेक्टर नहीं यूज किया तो भी चलेगा, वो मापेंगे नहीं, अपने को मेन क्वाड्रेंट सही लाना है। 420 डिग्री, तो भाई पट्ट से देखो, अभी तुमको पूरा समझ आएगा, टेंशन मत लो। एक्स वाई ऐसे पट्ट से कर देने का, 420 प्लस है, प्लस है मतलब ऐसे जाएगा, प्लस है मतलब ऐसे जाएगा, 0 90 180 270 360। अभी ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट, चाहे बोल दो जरा, ये प्लस है, प्लस है तो क्या होगा, नहीं रहने दो अभी खत्म ही हो रहा लेक्चर। 420 तो क्या होगा, देखो यहाँ पर प्लस है तो ऐसे ऊपर जाने का ऊपर, और ये एक्स एक्सिस हमारा मेन है, ये एक्स एक्सिस हमारा इनिशियल आर्म है, हमेशा एक्स एक्सिस को इनिशियल आर्म समझने का हमेशा। अभी ये 420 है, चेंज किया क्या, बैटरी चेंज कर रहे हैं, लो हो गया, बैटरी लो हो गया, चेंज करो, अच्छा चलो ठीक है। देखो यहाँ पर देखो बेटा 420 डिग्री कैसे करेंगे, प्लस है, प्लस है तो मतलब यहां से करना, तो कैसे आएगा देखो, यहां से 90, 180, 270 कितना चाहिए, और 420, अरे यार एक राउंड मार लिया लेकिन अभी भी 360 आया। 360 में किसका कितना प्लस करेंगे 420 आएगा, 420 आना चाहिए 420, तो 60 प्लस करेंगे तो आएगा 0 0 0, हाँ यानी कि एक राउंड मारा तो 360, बट हमको चाहिए 420, तो मैं क्या करूंगा और 60 डिग्री और आगे जाऊंगा, 60 कदम और आगे, तो ये 60 इधर गया तो 90 हो जाएगा, इतने पे रुक जाओ, इधर ऐसा एरो मार दो, समझ गए, एक मिनट है, इधर एरो नहीं है, इधर एरो है, तो ये क्या हो गया 0 90 180 270 360, और यहाँ पर जो आया ये आ गया 420। अब बोलो कौन से क्वाड्रेंट में आया, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट होता है ना, ये हमेशा सेकंड होता है, याद करो फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ, कौन से क्वाड्रेंट में आया, चतुर्थांश में आया, ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में आया, तो ये एंगल कहाँ पर है, फर्स्ट में, लिख डालोगे बस, है ना, this angle lies in the first quadrant. समझ में आया? हाँ भाई बैटरी चेंज करेंगे आज नहीं करेंगे, अभी खत्म हो रहा है लेक्चर, लेक्चर खत्म हो रहा है, चलो उसको झलकने दो बैटरी को, ये हो गया। चलो भाई 750, ओ मेरा दोस्त अब टेंशन में है कि सर 750, कुछ नहीं रे बाबा, ये देख इधर तेरे को सिंपल तरीके से बताएगा, तू खाली बेसिक याद रख।
बेसिक क्या है, 0, 90, 180, 270, 360, हम्म ओके। और ये प्लस है ना, तो प्लस में ऐसे ले रहे ऊपर से, फिर ये 750 चाहिए सर, तो वापस आएगा 360, एक राउंड मार के दूसरा राउंड मारेगा ना तो 720 हो जाएगा, है ना। 750 चाहिए ना, तो एक राउंड मारा तो 360, और एक राउंड मारा तो उसका डबल, 360 का डबल 720, बट उसके बाद भी प्लस 30 करना पड़ेगा, है ना। मतलब समझ रहा है, 720 प्लस 30 करेगा तो 750 आएगा। तो कैसे करेंगे देख, मैं जैसे बता रहा हूँ, ये हमेशा पहला जो है ना इनिशियल आर्म फिक्स रहेगा, ये ये फिक्स रहेगा, एक्स एक्सिस, ये ओरिजिन है। अब देख हमारा एंगल कैसे जाएगा, एक राउंड मारा टन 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 टन, बट एक राउंड मारने में तो सर 360 हुआ, अपने को तो 750 चाहिए। चलना और एक राउंड मार टन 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 टन, अभी दो राउंड मारा तो हाँ सर 720 हो गया, लेकिन अरे जेठिया 750 बोला है और 30 करना पड़ेगा ना, 720 हो गया तो और 30 जाओ, 30 जाओ, थोड़ा सा आगे, 30 कदम आगे, ये टन टन टन, चुप, यस बस। अब यहां से ये एंगल ऐसे अंदाज से मार दो बस। तो ये देखो पहले राउंड में 360, दूसरे राउंड में 720 और प्लस 30 डिग्री, तो आंसर आ गया 750 डिग्री। अभी कौन से क्वाड्रेंट में, इसको फर्स्ट बोलते हैं ना, यहाँ पहला क्वाड्रेंट है, ये वाला जो होता है ये फर्स्ट होता है, ये होता है सेकंड होता है, ये तीसरा होता है, ये चौथा होता है, बार बार बता रहा हूँ। तो हमारा ये टर्मिनल आर्म कहाँ पर आया, फर्स्ट में। तो यहाँ पर आप लिख सकते हो बार बार कि angle 750 degree lies in first quadrant. खत्म खत्म, इतने में इतना ही मिलेगा। यस आ गया, समझ गए? यस, ग्राफ पे नहीं करना है, पेपर पे करने का, पेपर पे करने का बेटा, पेपर पे करने का, ग्राफ पे नहीं करने का। सादा पेपर तुमको जो आंसर पेपर मिला है, अभी मुझे लगता है ये भी कर लोगे। 945 शॉर्ट में फट से बताता हूँ, खुद से करना, खुद से करना। देखो ये 360 है, 0 360 उसका डबल 720 भी यही है, फिर 1080 होता है। चल ठीक है, देखते देखते देख 0 90 180, ये 360, ये 720। अभी 720 में कितना प्लस करेगा तो 945 आता है, देखते ये 945 में से ना बेटा 720 को माइनस कर देना, 5 4 में से 2 2 9 में से 7 गया 2, 225 चाहिए। देखो 225 चाहिए। हाँ, तो मैंने क्या किया, एक राउंड मारा 360 और एक राउंड मारा 720। अभी 720 में 225 प्लस करो तो 225 कैसे आएगा, तो रुको, ये 720, हाँ एक मिनट, 360 720, इसमें और 180 प्लस किया तो देखो 720 में और 180 प्लस किया तो 0 900 आ गया, मतलब ये 900 है। समझ में आ रहा है? देखो ये 0 360, ये 720, उससे यहाँ तक आने में 180 रहता है, 180, तो 720 और 180 900। अब 900 यहाँ से, चलो यहाँ से इधर आ गया 900 आ गया। अभी 900 के बाद 45 चाहिए, तो 45 मतलब इधर आधे तक रहेगा, क्योंकि ये पूरा 90 होता ना, बस ये आ गया, इधर आएगा। <laughs> कौन सा क्वाड्रेंट होता है ये? थर्ड क्वाड्रेंट हो गया, third quadrant, the angle lies in third. भाई बनाना पड़ेगा भाई ऐसे, और यहाँ पर लिखने का 945 डिग्री। <laughs> समझ गए? चलो आगे जाने का। ए भाई बच्चों देख इधर, ए एक हजार एक सौ बीस, ये भाई ये बढ़ाते जा रहा है ये। अब एक क्वेश्चन है कि क्या है, छोटा देने का तो इतना बड़ा बड़ा दे रहा है, लेकिन मुझे मालूम है मेरा स्टूडेंट डरेगा नहीं, तो कितना भी बड़ा क्वेश्चन दे दे तेरे को हम करके दिखाएंगे, जब तक तोड़ेगा नहीं तब तक छोड़ेगा नहीं। ए इधर देख बाबा, एक्स वाई ओके ओके। अब ये एक हजार एक सौ बीस है, देख थ्री सिक्सटी, इसका डबल सेवन ट्वेंटी, इसका ट्रिपल वन जीरो एट जीरो। अब ये एक हजार एक सौ बीस कैसे आएगा? एक हजार अस्सी, इसमें कितना प्लस करेंगे? चालीस प्लस किया तो आता है एक हजार एक सौ बीस। मतलब एक्चुअल में हम लोगों को एक हजार एक सौ बीस चाहिए, मतलब थ्री सिक्सटी का ट्रिपल करना पड़ेगा और उसमें चालीस प्लस करने का, ओके। और ये प्लस है मतलब फर्स्ट क्वाड्रेंट। तो देखा ये जीरो, ये नाइन्टी, ये वन एटी, ये टू सेवेंटी। लेकिन अब ये छोटे नल्ले लोग से काम नहीं चलेगा भाई, बड़ी बड़ी बंदूक लानी पड़ेगी। मतलब एक हजार एक सौ बीस है तो तीन सौ साठ, चलो जीरो से गया तीन सौ साठ, थ्री सिक्सटी। फिर इसका दूसरा राउंड मार के सात सौ बीस आने दे, सात सौ बीस। तीसरा राउंड होके एक हजार अस्सी आने दे, एक हजार अस्सी आ गया, तीन राउंड हो गया। अभी एक हजार अस्सी के बाद कितना चाहिए? चालीस चाहिए। कितना चाहिए? चालीस। तो यहां से चालीस थोड़ा सा आगे गया तो चालीस हो गया। ये ले, ये देख, ये हो गया। यहाँ पर एरो मार दे। अब कितना, ये एक हजार एक सौ बीस लिख सकता है, एक हजार एक सौ बीस डिग्री हो गया। कौन से क्वाड्रेंट में आया? पहले क्वाड्रेंट में आया। ये पहला होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा, ये चौथा, हमेशा ये पहला रहता है। बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं। देख ये पहला होता है हमेशा, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, इसको क्वाड्रेंट बोलते हैं। हिंदी में चतुर्थांश बोलते थे, इंग्लिश में याद रख क्वाड्रेंट। समझ गया? तो ये किधर आया? ये पहले में आया, तो वो लिखने का angle lies in the first quadrant. अब तो मुझे लगता है समझ में आ गया होगा बच्चे को। ओके, पेन से करना या पेन से करने का, पेन से, पेंसिल बच्चे यूज करते हैं, आप बड़े हो गए सब पेन से करो।
पेंसिल से किया तो चलेगा बट पेन यूज कर रहे। और एक और है सेवेंथ वाला, तो भाई ये तो माइनस में, सर सर माइनस आ गया, मुझे डर लग रहा है। अरे तू डरता काई कोई रे, तू मेरा स्टूडेंट है, मेरा स्टूडेंट कभी नहीं डरेगा, वो वो एकदम जीतेगा हमेशा। माइनस है तो क्या होगा, देख बेटा ये हमेशा इनिशियल आर्म यहाँ से पकड़ने का, यहाँ से हमेशा पकड़ने का फिक्स। माइनस है मतलब क्लॉकवाइज नीचे आएगा, नीचे आएगा, ठीक है सर ये तो जीरो रहता, नीचे आएगा तो ये माइनस नाइनटी है सर बरोबर, और ये माइनस वन एटी है, ठीक है। अभी देख माइनस एटी तो कैसे आएगा, जीरो इस तरफ आएगा, माइनस है तो क्लॉकवाइज मतलब इसके नीचे, प्लस था तो इससे ऊपर लेते थे हमेशा। एटी तो जीरो से लेके, अरे दादा ये पूरा किया तो नाइन्टी होता है, इसका दस कदम कम रखना, ये देख ये हो गया, बस ये हो गया, कितना हो गया माइनस एटी, खत्म। कौन सा क्वाड्रेंट है ये, चौथा क्वाड्रेंट है, angle lies in the fourth quadrant आ गया। बस ये ड्रॉ करने का और ये लाइन लिखने का, कोई अगर सिर्फ ड्रॉ करके छोड़ देगा, ये लिखेगा नहीं डिटरमाइन देयर क्वाड्रेंट, तो उसका एक मार्क तो कट जाएगा। समझ में आ रहा है? तो इस तरीके से भाई ध्यान देना। चलो अरे कितना क्वेश्चन है यार, माइनस थ्री थर्टी भाई करेगा करेगा करेगा, एकदम ध्यान दो, एकदम ध्यान दो। एसी बंद करो। ये देख बेटा एक्स वाई ये ओरिजिन, देख थ्री थर्टी, ध्यान दे, देख माइनस है तो अभी देख माइनस है तो zero minus ninety minus one eighty minus two seventy और माइनस थ्री सिक्सटी है ना। माइनस है मतलब इधर से लेगा, और इसका इनिशियल आर्म क्या रहेगा, स्टैंडर्ड एंगल है तो एक्स एक्सिस पे रहेगा। अब इधर से नीचे साइड में एंगल घुमा, माइनस है ना इसके लिए थ्री थर्टी डिग्री, तो कैसे करेगा देखा, three thirty zero minus ninety minus one eighty minus two seventy, पूरा आके चिपका दूं क्या, नहीं तीन सौ साठ है, ये तो तुझसे कम है, कितना कम है, थर्टी डिग्री कम है। तो एक काम कर, ऐसे जाके ना इतने पे रुक जा, थर्टी पे रुक जा, थोड़ा ये और होना चाहिए था, रुक जा, फिर से फिर से फिर से, हाँ ऐसे रुक जा और मार दे, तीस कम, ये तीस है तो ये क्या हो गया माइनस थ्री हंड्रेड थर्टी डिग्री, किधर आया फर्स्ट क्वाड्रेंट में, खत्म हो गया, बस इतना ही, और क्या चाहिए। अरे यार ये कितना क्वेश्चन है, खत्म भी नहीं हो रहा। हाँ हनुमान की पूछ है क्या, खत्म तो हो, आते ही जा रहा है। चलो ये भी देख लो, एक्स वाई देख माइनस फाइव हंड्रेड, देख माइनस वाला जीरो माइनस, अभी यहाँ पर डायरेक्ट ये माइनस थ्री सिक्सटी आएगा, थ्री सिक्सटी और नाइन माइनस फोर फिफ्टी आ जाएगा। देखा कैसे किया, इसमें नाइन्टी प्लस कर दे नब्बे, तीन सौ साठ में नब्बे प्लस किया तो साढ़े चार सौ, उसमें नब्बे प्लस किया तो माइनस पाँच सौ चालीस आ जाएगा, मतलब नाइन्टी नाइन्टी प्लस करते जाने का। तो देखा पाँच सौ चाहिए, ठीक है, जीरो नब्बे एक सौ अस्सी दो सौ सत्तर तीन सौ साठ माइनस, फिर माइनस चार सौ पचास, अभी पाँच सौ चाहिए तो ये पूरा इधर आया तो पाँच सौ चालीस होता है, तो उसे चालीस कम रखने का इधर तक। हाँ चल ये आ गया, कितना आ गया? माइनस पाँच सौ। कौन से क्वाड्रेंट में आया? ये थर्ड क्वाड्रेंट में आया, ये तीसरा क्वाड्रेंट है। भाई करके भी दिखा दिया भाई, सब करके दे रहा हूँ, सब करके दे रहा हूँ। टेन क्वेश्चन है क्या? ओके चल लास्ट क्वेश्चन भी कर लेते, ठीक है। रेडियन और डिग्री कल करेंगे, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं है। माइनस एट ट्वेंटी डिग्री, ये भी वैसे ही कर लेना, एकदम सरस है। अरे लाला एकदम सरस है, ये देख ले बेटा, ये जीरो और minus three sixty degree, minus seven twenty degree इधर आ गया, देखा माइनस एट ट्वेंटी चाहिए, तो ये माइनस सेवन ट्वेंटी उसमें नाइन्टी प्लस किया तो कितना आएगा? एट हंड्रेड एंड टेन, तो ये माइनस एट हंड्रेड एंड टेन आ जाएगा, है ना। सेवन ट्वेंटी में नाइन्टी प्लस किया तो एट टेन, अपने को एट ट्वेंटी चाहिए, कोई बात नहीं। जीरो नब्बे एक सौ अस्सी दो सौ सत्तर तीन सौ साठ, दूसरी बार में सात सौ बीस, सात सौ बीस में कितना प्लस करेंगे? अगर नब्बे प्लस किया तो ये आ गया आठ सौ दस, बट अपने को आठ सौ बीस चाहिए, और आठ सौ दस से बीस मतलब थोड़ा सा और जाने का दस हो गया, तो ये माइनस आठ सौ बीस आ गया। जब भी माइनस रहेगा तो इधर नीचे से लेने का, प्लस रहेगा तो यहाँ से ऊपर से लेने का, शुरू हमेशा यहाँ से ही करने का, ये स्टैंडर्ड एंगल यहाँ से, बस हो गया। थर्ड क्वाड्रेंट में आया, किधर आया? थर्ड क्वाड्रेंट में आया, खत्म खत्म खत्म। तो यहाँ पर बड़े बड़े कंसेप्ट हमने पूरे चैप्टर के देख लिए। फर्स्ट एक्सरसाइज के हमने क्वेश्चन नंबर वन देखा जिसमें कुछ छह क्वेश्चन थे, क्वेश्चन नंबर टू देखा जिसमें दस क्वेश्चन थे, और मैंने हर एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश की कि यार बच्चा अगर खुद से करने गया और नहीं आया तो कौन बताएगा उसको घर पे। तो भाई सब बता दिया है, लिखने का काम आप खुद करना, ओके, लिखने का काम खुद करना। गोल गोल घूम के चक्कर आ रहा है ओमकार। हाँ, उद्या पण ह्याच वर लेक्चर होणार का? हो प्रसाद, उद्या पण हा पुढचा कन्सेप्ट घेणार आहे। रेडियन टू डिग्री कन्वर्ट करा, डिग्री टू रेडियन कन्वर्ट करा, आणि इस चैप्टर के अंदर आपको ये घड़ी का बहुत यूज होने वाला है। इस घड़ी के जो कांटे घूम रहे हैं उसके बीच का एंगल निकालना, वो बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है, बहुत मजा आएगा। तो आप लोग रोज आ जाओ, रोज आ जाओ, ठीक है। यस, बैटरी को बचाओ, जाने दो बैटरी, हमारी दूसरी बैटरी भी डाउन है इसलिए चेंज ही नहीं किया। यस, अभी लेक्चर खत्म हो रहा है, कोई बात नहीं। कॉमर्स का मैथ्स, हाँ देखो कॉमर्स का मैथ्स है ना रिकॉर्डेड है, उसके लिए अलग से भी कुछ व्यवस्था करता हूँ, कुछ कुछ चैप्टर जो साइंस के कॉमर्स में नहीं है। ओके, मम्मी की रोटी गोल गोल, मैथ्स का सर्कल गोल गोल, ऐसे गोल गोल जलेबी बनाना जरूरी है क्या? हाँ अविनाश, गोल गोल जलेबी बनाना जरूरी है। ओके यस, PDF भेजो ना। हाँ अभी मैं जैसे ही बाहर निकलूंगा PDF भेज दूंगा, लेक्चर से बाहर निकलूंगा तो। Okay very good very good. हाँ अभी नून पे इलेवेंथ का मैं अभी आज नहीं लेने वाला हूँ, हाँ बताऊंगा जब भी आऊंगा तो। यस, कैसा लगा लेक्चर जरूर बता दें आप लोग, एंड कल इसके आगे का बहुत मजा आएगा, आप लोग आ जाओ, बहुत मजा आएगा। अपने दोस्तों को भी बताओ यार। एंड रात को आठ बजे दसवीं का लेक्चर होता है, बच्चे बहुत कम आते हैं, तुम्हारे दोस्तों को बताओ, छोटे भाई बहन को बताओ, रात को आठ बजे Dinesh sir smart study channel पे दसवीं का लेक्चर होता है, उनको बताओ, और तुम लोग यहाँ से आ जाओ। सीटी वालों के लिए मैराथन कल से चालू हो रहा है, ग्यारह बजे से मैराथन होगा, दो दो तीन तीन घंटे के लेक्चर आएंगे, लाइव लेक्चर। ओके, रोज सुबह साढ़े नौ बजे ये लेक्चर होता है, जो पहली बार है उनको बता दूं, रोज सुबह साढ़े नौ बजे है। कल भी यही चैप्टर हम लोग करने वाले हैं।
ये चैप्टर कल भी होगा बेटा। ये बहुत सारे हमने क्वेश्चन किए भाई, एक लेक्चर में इतने क्वेश्चन करना मतलब बहुत मुश्किल होता है, बट हमने कर डाला, हमने कर डाला, वी हैव डन इट, हमने कर दिखाया। यस गाइस, समझ में आ रहा है भाई? ये लेक्चर कैसा लगा जरूर लिख के जाएं और इस सेशन को लाइक करके निकले। एक हजार लाइक तो पहुंचा दो बच्चों, ठीक है। Bye everyone, bye, thank you everyone, bye. Session को लाइक करके जाएं और कमेंट डाल के जाएं। हाँ, यहाँ पर जो बच्चे Telegram group में नहीं है, देखो चैट में एक Telegram group का लिंक है, सक्सेस बैच Telegram ग्रुप, उसको ज्वाइन कर ले, वहां पर सारा PDF आपको मिल जाएगा। जो बच्चे पहली बार आए उनको पता नहीं PDF कहाँ मिलेगा, तो सारा लेक्चर का टाइमिंग, लेक्चर का शेड्यूल, PDF सब वहीं आता है। देखो चैट में किन पिन किया, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है, success batch Telegram group. Bye everyone, take care. Draw बिंदास करने का, कोई माप के ड्रॉ नहीं करने का। बाय।